धन धन सत्गुरू तेरा ही आसरा प्रसाद से रोग दूर किया सरसा शहर के भगत चुन्नी लाल को छोटी आयू से ही शेहंशा मस्ताना जी के दर्श दिदार की तड़ प्रहती वे एक सेठ की दुकान पर दिन को नौकरी करता जैसे तैसे समय निकाल कर ससंग वा मजलिस सुनने के लिए आश्रम में आ पहुँचता आश्रम में आ कर उसे असीम शांती प्राप्त होती एक बार वे भक्त मजलिस के दौरान देरा सच्चा सुदा में पहुँचा आप जी कुछ भक्तों से बातचीत के दौरान फरमा रहे थे के बेशक अच्छा खाओ अच्छा पहनो दौल्त कमाओ मगर सातगुरू को एक पल के लिए भी ना भूलो और गुनाहों से दामन बच मौका देखकर चुन्नी लाल ने आप जी को धन धन सत्गुरू तेरा ही आसरा नारा लगाया शेहंचा जी ने उस भक्त पर द्रिष्टी डालते हुए पूछा पुट्र तु जिस दुकान पर नौकरी करता है वैसेठ आश्रम के लिए आपको क्या कहता है इसके उत्तर में उसने नमरता पूर्वक बताया के साई जी जहां मैं नौकरी करता हूँ वै दो भाई हैं बड़ा भाई कभी कभी यहां आश्रम में आता है और छोटा भाई निंदक है शेहंचा जी ने उसको लग भग एक किलो जलेबियां एक लिफाफे में देते हुए फरमाया यह प्रस भाई को जादा देना चुन्नी लाल दे रात को घर लवटा और जलेबियों के परसाद का भरा लिफाफा सामने अलमारी में रखा और सूचा के सुभा सेठ की दुकान पर जाकर परसाद खिला दूँगा और सो गया भक्त के घर में उसका आठ वर्ष ये भांजा मनफूल उन दिनों उसके पास रहा करता था लग भग दस देन से वैपेचिस की बिमारी से पीड़त था सरकारी हस्पतार में इलाज के लिए दिखाया परांतु कोई लाव ना हुआ साथ आठ देन से मनफूल को सरसा के एक वैध विध्या घर से दवाई दिलवाई जा रही थी पर दवाई कोई असर नहीं कर रही थी वै बहुत कमजोर हो गया था बिमार बच्चे ने सामने अलमारी में जलेबिया पड़ी देखी उसने तीन चार जलेबिया खाली बच्चे की बिमारी दूर होती चली गई उसका परिवार आप जी की रहमत पर अत्यांत प्रसान था मरीज वैद विध्याधर के पास दवाई लेने नहीं गया वै तो पुझ्या मस्ताना जी की कृप्या से स्वास्थ हो गया था वैद सोच रहा था के रोगी मनफूल की बिमारी बहुत बढ़ गई है कोई दवा असर नहीं कर रही है अब वै दवाई लेने नहीं आ रहा है शायद मर गया होगा तीन चार दिन के बाद वैद विद्याधर अचानक मनफूल को बजार में जिन्दा देखकर हरान हो गया तथा पूछा बेटा दवाई किस डॉक्टर से ली थी बच्चे ने बताया मेरा मामा सच्चे सौदे से बाबा जी का दिया हुआ जलेबियों का परसाद लाया था उन जलेबियों को खाने से मैं ठीक हो गया हूँ वैद विद्याधर फिर बोला कि पेच्चिस की बिमारी में तो जलेबियों खाने से अंदर जहर बन जाता है फिर दिल में सूचा कि सचे पूरन फकीर की रहमत से ही इस बच्चे का कश्ट दूर हुआ है यह कृश्मा देखकर वैद विद्याधर भी रुहानी फकीर मस्तारनाजी महराज के दर्शनों के लिए डेरा सच्चा सवदा आने लगा उसने अद्र सहत आप जी से प्रार्थ ना की के मुझे भी नाम की दात बक्षू कुछ समय बाद वैद को नाम की बक्षिश हो गई जनम मरन के चकर से आजाद होकर मोक्ष का अधिकारी बन गया सेठ भाण्यों का भी पवित्र परसाद खाने के बाद पुझा मस्तानाजी के प्रती श्रधा विश्वास बढ़ा और उन्होंने सच का मार्ग अपना लिया एक बार पुझा मस्तानाजी ने सरसा शहर के लोगों की सासंग की मांग को पूरा करने हेत्व सासंग करने आना था आप जी का उतारा बहन विद्या देवी मदान के निवास पर था बहन विद्या देवी आप जी के प्रती वहत शरधा विश्वास रखती थी उससे ये सुनकर के मेरे कच्चे वा छोटे से मकान में शेहंचा जी आ रहे हैं खुशे हजम नहीं हो रही थी ये सूचकर के मेरे सत्गुरु जी मौज के मालिक हैं आने से इनकार भी कर सकते हैं विध्या देवी के तवियत अचानक खराब हो गई उसे दास्त वा उल्टिया लाग गई दिमारी जादा बढ़ गई आप जी के आने के समया घर की महला सदस्यों को छात के उपर भेज दिया छात पर इंधन के तौर पर जलाने हेतू बंचटियों का धेर पड़ा था लाजवांती वा उसकी तीनों नंदें छत पर चली गई कनातें लगी हुई थी शेहंचा जी के शुब आगमन पर सभी ने प्रेम पूर्वक नारा लगाया रोगी बहन विद्या देवी अपनी नंदों सहत कनातों के बीच में से आप जी के दर्शन पाने लगी बहन विद्या देवी अपने भाग्या को कोश रही थी के मुझे आज ही यह रोग होना था मेरे घर साई जी आय हैं मैं अभागिन संगत की सेवा भी नहीं कर सकती वैराग्या में आंखों से आंसु बह रहे थे पास खड़ी नन्दोंने प्रेम पूर्वक समूहिक या भजन गाया वाटां वेख दी दियां अखा थाक गण्या हुनता आ सातगुर फेरा पा सातगुर रास्ता जान दी नहीं तेरे प्रेम वाडा मैंनू सके ना कुई पहुंचा सातगुर मैल माडियां भी मेरे पास नज्य कुली कखा दी फेरा पा सातगुर वाटां वेख दीदियां अखा थाक गण्या या वेराग्या भरा भजन सुनकर पूजा मस्ताना जी ने सेवादार गोविंद मदान से कहा या आवाज कित्थों आ रही है भाई पर्दे उतार दो कनातें उतार दी गई बेहनों ने जी मेरी भाबी विद्या देवी को बहुत बुखार है इस पर आप जी ने हांसते हुए फिरमाया हमें पता है इसको जो बुखार है वै सूचती है कि पता नहीं असी आएंगे के नहीं इसको यही बुखार है किर पहलू दाता जी ने एक चीकू के फड़ का परसाद अपने पवित्र हाथों से बहन विद्या देवी को दिया बहन की तवियत उसी समय ठीक हो गई सभी रोग परसाद खाने से दूर हो गए बहन खुशी खुशी संगत की सेवा में जुट गई वै अपने सत्गुरु जी का लाख लाख शुकराना करने लगी उस खुश मिजाज बहन क जीवन में कभी भी कोई कठनाई ना आई गूड रोहनी रहस्या एक बार पूजा के धन पर गुजारा करने वाले सरसा के तीन व्यक्तियों ने आपस में मिलकर सला की के हम सब पोस्तकें पर लेते हैं बाबा जी के पास बहस करने डेरा सच्चा सवदा जाएंगे फिर देख कीर हमें क्या उत्तर देता है हम प्रती एक बात का बड़े धंग से व्याख्यान करेंगे आपस में एक दूसरे की सहायता करेंगे क्योंके पूजा मस्ताना जी ने डेरा सच्चा सवदा सरसा की शुब स्थापना पर मानवता को बुराज्यों को त्यागने और सच के मार्ग पर चलने का आवहन किया आप जी ने भूले भट के लोगों को समझाया कि किसी भी प्राणी का देल ना दुखाओ अपने अंदर वाले जिंदाराम को खोजो नमरता दीनता धारन कर जीवन गुजारो दान दाक्षना ना लो और ना हे दान पखंडियों को दो मेहनत करके खा ऐसा पाठ सत गुरू जी ने पढ़ाया जिन लोगों का धंदा है लोगों को बहला फुसला कर दान लेना था उनका काम काटने लगा इसलिए उन तीनों ने इसकी कई दिन तक लगातार तयारी की आंत में पूरी तयारी के बाद तीनों ने अगले दिन डेरा सच्चा सवदा में जाने का निश्चा किया वे तीनों व्यक्ति तयार हो कर देरा सच्चा सवदा के लिए चल पड़े आंतरिया में शेहंशा मस्ताना जी ने पहले ही एक सेवादार को बुला कर फरमाया असी हां बे इलमी और अनपड आज कोई इलमी और पढ़े लिखे आएं तो उन्हें समझा देना के हाजर नाजर जिंदाराम क्या है और सच्चा सवदा क्या है इतना कहकर आप जी तेरा वास में चले गए थोड़ी देर बाद वही तीनों घमंडी व्यक्ति आश्रम में आए और आते ही बोले के बाबाजी से मिलवाओ सेवादार ने उन तीनों को प्रेम पू आप मेरे साथ चलिए मैं आपको देरा दिखाता हूं वे लोग देरा देखने लगे प्रांतु उनका ख्याल वारतालाप में जाता था इसलिए वे ध्यान से देख वा सुन रहे थे हर बार यही कहते कि बाबाजी से मिलवाईए सेवादार ने बताया कि अगर तेरा वास से साथ गुरू जी बाहर पधारे तो तुम्हें मिलवा देंगे वैसे तो मिलना मुश्किल है उन तीनों के दिल में ख्याल आया कि शैद बाबाजी को हमारे यहां आने का पहले से पता चल गया होगा इसलिए तेरा वास में चले गए उसी समया अचानक शेहन्षा जी तेरा वास से बाहर आकर आश्रम के पिछली तरफ बेरों के बाग में चले गए सेवादार ने उनको बताया के साई जी पधार रहे हैं और अभी आपसे मिलवाते हैं वे लोग अपने कपड़े में बंधी किताबें नकालने लगे पूजा मस्ताना जी एक बेर के पेड़ के पास जा पहुंचे और वहां से एक टहनी तोड़ी जिस पर कई बेर लगे हुए थे उसके बाद उस स्थान पर आ गए यहां वे व्यक्ति खड़े थे शेहनशा जी ने पूछा कैसे आए भाई उन्होंने कहा के हमें प्रमात्मा के बारे में भली भंती पता नहीं है अत्त हम आप से कुछ पूछना चाहते हैं आप जी ने फरमाया असीतों हैं अनपड बे इलमी फकीर तुम लोग हुए पढ़े लिखे और किताबें हाथ में हैं वे तीनों अंदर ही अंदर परसन हो रहे थे सातगुरु जी ने आगे फरमाया वरी बात यह है के प्रमेशवर तो कोई दूर नहीं तुम यह बताओ के यह बेर कहां से आये यह पाकर तयार है यह फूल इस टहनी पर किधर से आया यह बेर क्याँ बने रास मिठा कहां से आया बोलो कोई आवाज आयी थी कोई पता चला के बेर इतना बड़ा हो गया और इतना मिठा बन गया अब बोले काउन सब सुन खड़े थे उनको अंदर से ही पता चल गया के यह बाबाजी कोई आम व्यक्तिता वाले नहीं है बलके यह उच्च कूटी के पूर्ण सचे फकीर स् परमेश्वर ही हैं उनको चुप खड़ा देखकर पूजा मस्ताना जी ने फरमाया वरी बात यह है कि इसके अंदर रस आया जो बेर बन गया इसी परकार तुम्हारे अंदर परमात्मा सच्चा सत्गुरू जिंदा राम है जो अंदर छुप कर बैठा है अगर किसी को मिला ह तो अंदर से मिला है अगर किसी को मिलेगा तो अंदर से मिलेगा वे तीनों मस्त हो कर आदर सहत खड़े सुन रहे थे शेहनशा जी ने पूछा बताओ तुम तो इलमी और अकली हो इन में से एक घबराते हुए वा अटकते हुए बोला कि बाबा जी हमें पता नहीं था आप हमें ऐसे समझा देंगे हम नादान हैं बे समझ हैं जी हम आप जी से समझने के लिए आये हैं जी शेहनशा जी ने आगे समझाया तो असे तुमको बोला साथग्रू बवड़ी के अंदर ही है अंदर से ढूंडो इतना फर्मा कर साइं जी चले गए उनको साच का एहसास हो च दुका था नादान बे समझ इनसानों को किस निराले अंदाज में आप जी ने रोहानी गूर रहस्या सहज धंग से समझाया धन धन सत्गुरू तेरा ही आस्रा